नमस्कार दोस्तों, हम रामकैलाश यादव। दोस्तों, हमारे Pratapgarh blogs चैनल में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करता हूं कि हमें दोस्तों कमेंट आया राजेश मीना जी का। उनका ये कहना है कि सर जी हमारे यहाँ जो है सिर्फ fat का ही मतलब होता है, एसएनएफ से कोई मतलब नहीं है। हम पानी नहीं डालते फिर भी हमारा जो fat है दूध का, गाय का, भैंस का, वो सिर्फ चार या साढ़े चार fat आता है। तो हम fat को किस तरह से बढ़ा सकते हैं? तो दोस्तों इसी बात वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन आल पर क्लिक कर लेना। अगर दोस्तों आप इंस्टाग्राम चलाते हैं तो इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। आते अपने मेन टॉपिक्स पर कि हम पानी नहीं मिलाते फिर भी हमारे जो दूध का fat है चार या साढ़े चार आता है, तो इसको हम किस तरह से बढ़ा सकते हैं? तो दोस्तों बहुत ही आसान तरीका है, इस पर भी हमने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं जो उस वीडियो को आप देखकर कभी बढ़ा सकते हैं, लेकिन हम फिर भी आपको इसमें कुछ तरीके बता देता हूं जिससे आप जो अपने गाय भैंस के दूध का fat बहुत ही तेज़ी से बढ़ा सकते हैं। इतना आपको ध्यान रखना है कि fat बढ़ता कैसे है। जब तक आपको ये नहीं पता होगा कि fat बढ़ता कैसे है तब तक आप जो है fat नहीं बढ़वा पाएंगे। मेन रीज़न जानकारी की है। Fat इतना समझना है आपको कि जो भी ऑयल की चीज़ है, ऑयल यानी तेल जितने भी हैं, जैसे सरसों हो गया, कपास का हो गया, ये सब की ऑयल जितनी भी ऑयल हैं तेल, अगर तेल आप 50 ग्राम भी खिलाते हैं अपने पशु को तो उससे जो है बहुत तेज़ी से fat में बढ़ोतरी देखने को मिलती है। और जो मोटा दाना होता है उसको भी आप खिला करके, मोटा दाना यानी गेहूं, जौ, बाजरी, मक्का, ये सारे मोटा दाना में आते हैं, इससे भी fat बढ़ता है। ये सारी चीज़ें आप खिलाकर fat बहुत तेज़ी से बढ़ा सकते हैं। और जो तेल की बात हम कर रहे हैं उसे आपको पर डे नहीं देना है, एक सप्ताह लगातार दे देना है। फिर आपका देखें कि देने के दूसरे दिन आपको fat में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। और चाहें तो आप उसके हिसाब से उन्हें ऑयल वाला अनाज खिला सकते हैं। जैसे खल्ली आती है, कई तरह की खल्ली होती है, जैसे कपास का हो गया, सरसों का हो गया, ये सब में तेल पाया जाता है। तो सबसे ज़्यादा अगर fat की मात्रा की बात की जाए तो कपास के जो खल्ली आती है उसमें आपको देखने को मिलेगा। अगर आप कपास की खल्ली खिलाते हैं तो उससे बहुत जो है ज़्यादा fat बढ़ेगा। और अगर आप कपास का खली नहीं पा रहे हैं, नहीं मिल पा रहा है, तब जो है आप ऑयल खिला सकते हैं, यानी तेल 50 ग्राम अपने हर पशुओं को जो दूध दे रही हैं। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। Thank दोस्तों वीडियो वॉच करने।